बहुत सारे किसान भाई को ये नॉलेज नहीं रहता कि स्पॉन, fry और fingerling में आखिर अंतर क्या है। देखिए, जब हम लोग मछली से बच्चा निकालते हैं तो जब पेट से मछली के अंडा निकलता है उसके बहत्तर घंटों के बाद वो स्पॉन में बदल जाता है। जब उसका साइज चार से पाँच एम एम के बीच होता है तब हम उसको स्पॉन बोलते हैं। और जब स्पॉन को हम लोग नर्सरी तालाब में कम से कम आठ से दस दिनों तक हम लोग उसको पालन करते हैं तब वो fry में चेंज हो जाता है और उसका साइज है वो एक से दो सेंटीमीटर के बीच आ जाता है। और जब हम उस fry को एक से दो महीने तक हम उसको पालन करते हैं तब वो fingerling में चेंज हो जाता है और उसका साइज fingerling का दस से पंद्रह सेंटीमीटर के बीच होता है, उसको हम लोग fingerling बोलते हैं।